तीखी मसालेदार ग्रेवी के साथ आज हम बनाएँगे सफ़ेद छोले, यानी कि काबुली चना। इन छोलों को बनाने के लिए हम किसी भी तरह के छोले के मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे। वही मसाले डालेंगे जो आपके पास किचन में होते हैं। उन्हीं सिंपल मसालों के साथ आज हम ये तैयार करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि ये बढ़िया मसालेदार सब्ज़ी कैसे बनती है। तो छोले बनाने की शुरुआत हम करते हैं छोले भिगोने से। तो यहाँ पर हमने लिए हैं दो कप छोले और इसको आपको दो तीन बार अच्छे पानी से धोना है। उसके बाद साफ़ पानी में डाल करके इसे रात भर आपको भिगोना है। रात भर आप भिगो करके छोड़ दीजिएगा। तो जब ये पूरी रात भीगते हैं ना तो बहुत अच्छे से फूल जाते हैं। तो यहाँ पर ये अच्छे से फूल चुके हैं। अब हमें ये उबालने उबालने के वक्त हम इस पानी को फेंकेंगे नहीं, इसी पानी के साथ हम चने को उबालेंगे, यानी ये पानी को हमें फेंकना नहीं है। सारे चने जो है हम डाल देंगे कुकर के अंदर और कुकर में हमें पानी एक्स्ट्रा डालना पड़ेगा। यहाँ पर हमें चने से दो इंच पानी ऊपर रखना है। साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच देसी घी, कुकर का ढक्कन लगाएँगे और धीरे गैस पर इसमें तीन से चार सीटी आने तक इसे उबालेंगे। तीन से चार सीटी के बाद कुकर की गैस को कर देंगे बंद और उसके बाद जब आप खोलेंगे ना तो कुछ इस तरह से हमारे ये बढ़िया से छोले उबल के तैयार हो चुके हैं। देखिए कितने बढ़िया उबले ना। तो चलिए अब इनके लिए बनाते हैं मसाला। तो सबसे पहले गैस ऑन करनी है और उसके बाद कढ़ाई में डालना है दो चम्मच तेल। अब यहाँ पर आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं जो आप खाते हैं। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद तीन से चार लौंग डालेंगे, दो बड़ी इलायची डालेंगे, दो तेज पत्ता डालेंगे और एक दालचीनी का डालेंगे। और इसके साथ ही इसके अंदर हम डाल देंगे लंबा कटा हुआ अदरक। अदरक थोड़ा सा अच्छा लगेगा आपको खाने में, लंबा कटा हुआ डालेंगे तो। हल्का सा रोस्ट होने के बाद इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन डालने के बाद लहसुन को हल्का सा गुलाबी करना है, बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है। अब यहाँ पे लहसुन हमारा ऑलमोस्ट गुलाबी हो गया। अब इसमें डालेंगे हम बारीक कटी हुई दो प्याज। आप चाहे तो प्याज, अदरक, लहसुन और टमाटर इन सब का पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इस तरह से बारीक काट करके डाल रही हूँ। अब यहाँ पर प्याज को हमें हल्का गुलाबी करना है, बहुत ज़्यादा लाल इसको भी नहीं करेंगे। अब इसमें डालेंगे तीन बारीक कटे हुए टमाटर और टमाटर हमारा जल्दी गले इसके लिए हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। पहले से नमक डाल देंगे पर ध्यान रखेंगे हमने चने में भी नमक डाला था। नमक डालने से टमाटर बहुत जल्दी गल जाता है। ढक करके थोड़ी देर तक इसे इसी तरह से पकाएँगे और यहाँ पर हमारा आधा मसाला तैयार है। चलिए अब इसमें मिक्स करते हैं बाकी के सारे मसाले। आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और यहाँ पर हम स्वाद के अनुसार डालेंगे लाल मिर्च और साथ में थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, कलर बहुत अच्छा आएगा। दो चम्मच सूखा धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच जीरा पाउडर। अब इन सभी मसालों को अच्छे से थोड़ी देर भूनेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ लंबी कटी हरी मिर्चें, ये तीखी बिल्कुल भी नहीं है। इसमें अब डालेंगे थोड़ा सा पानी, मिक्स करेंगे और ढक करके धीरे गैस पे मसाले को अच्छे से भूनेंगे जब तक कि मसाले से तेल अलग नहीं हो जाता। तो यहाँ हमारा जो मसाला है वो बनके तैयार हो चुका है, यानी तेल अलग हो चुका है, तो मसाला तैयार है। मसाला तैयार होने के बाद जो छोले हमने उबाल के रखे थे वो डालने हैं। यहाँ पर छोले को हमें छानने की ज़रूरत नहीं है, यानी पानी से अलग करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उबालते वक्त हमने इसमें खाने सोडे का इस्तेमाल नहीं किया है। अच्छे से मिक्स करेंगे, ढक करके धीरे गैस पर इसे पकने देंगे। छोले में कितनी ग्रेवी चाहिए आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, मसाले का स्वाद भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं।
धीरे गैस पे धीरे धीरे पकने दीजिएगा ढक करके और उसके बाद जब ये बन के तैयार हो जाए तब इसमें बारीक कटा हुआ ढेर सारा हरा धनिया डालिए तो ये सर्व करने के लिए तैयार है। बस उसके बाद अगर आपने चने रात को नहीं भिगोए और तुरंत बनाने हैं तो कैसरोल में हल्का गुनगुना पानी डालिए, चने को धोइए और इसके अंदर डाल करके आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद ये उबलने के लिए तैयार हो जाएगा। चने उबालते वक्त नमक डाल दीजिए और थोड़ा सा घी डालिए। घी डालने से पानी जो है कुकर से बाहर नहीं निकलेगा और चना बढ़िया उबल के तैयार हो जाएगा। जैसे मैंने बनाया ना, ऐसे एक बार आप ट्राई करके देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे फिर अगले वीडियो में।